बिहार में पुल धंसने का सिलसिला अभी रुकने का नाम नहीं ले रहा है। पुल बनाने में हो रही भ्रष्टाचार के कारण कोई पुल उद्घाटन के कुछ दिन बाद तो कोई उद्घाटन से पहले ही धंस जा रहे हैं। ऐसा ही एक और नया मामला Kishanganj जिले से आया है। Kishanganj जिले के दिघल बैंक प्रखंड के पत्थरघट्टी पंचायत के लोग जहां वर्षों से बाढ़ की विभीषिका को झेल रहे हैं, वहीं अब गोवाबाड़ी में एक करोड़ बयालीस लाख की लागत से एजेंसी नदीम अख्तर द्वारा निर्माणाधीन पुल धंसने से करोड़ रुपए जहां पुल के साथ ही पानी में बह गए, वहीं अब आधा दर्जन गांव के लोगों को अपने घर से बाहर निकलना भी दूभर हो गया है। पत्थरघट्टी के ग्वालटोली के पास कनकई नदी के द्वारा कच्ची सड़क को काटने के बाद ये हालात उत्पन्न हुआ है। निर्माणाधीन पुल के अप्रोच पर चचरी बनाकर लोग आवागमन कर रहे थे। अब पुल के एक हिस्से के धंस जाने से उधर का पूरा इलाका टापू की शक्ल ले चुका है। जिले में ठेकेदार और अभियंता के मिलीभगत से आवाम के पैसों को सरकार के माध्यम से किस प्रकार पानी में बहाया जा रहा है, ये सिर्फ एक बानगी है। 20 मीटर डाइवर्जन को नहीं बांधने के कारण करोड़ों का नुकसान हो चुका है। ये पुल बनकर तैयार था। अप्रोच पथ की मरम्मत होते ही आवाजाही शुरू हो जाती। भ्रष्टाचार, विभागीय लापरवाही और ठेकेदारी एवं अभियंता की मिलीभगत ने पुल को शुरू होने से पहले ही जमींदोज कर दिया है। गौरतलब है कि साल 2017 में आई प्रलयंकारी बाढ़ में दिघल बैंक प्रखंड पूरी तरह से तबाह हो गया था, जिसमें गोआबारी कुडेली के बीच भी सड़कें कटी। बाद में वहां पुल निर्माण का कार्य शुरू हुआ, लेकिन लोगों की उम्मीद पूरी होने से पूर्व ही उस पर पानी फेर दिया गया। स्थानीय ग्रामीणों ने बताया कि पुल निर्माण में अनियमितता की गई है। ग्रामीणों के अनुसार संवेदक और अभियंता ने नियमों को ताक पर रखकर पुल निर्माण कार्य किया है, जो पानी की हल्की दबाव को भी नहीं झेल पाया और पुल निर्माण में घटिया सामग्री का उपयोग हुआ है। बिहार में इस साल भारी बारिश की वजह से भयंकर बाढ़ आया हुआ है। लगभग 18 जिले बाढ़ से प्रभावित हैं। बाढ़ के बीच पुल धंसने की यह कोई पहली खबर नहीं है। लगातार ऐसी कई खबरें सामने आई हैं और अभी भी लगातार आ रही हैं, जो भ्रष्टाचार पर सरकार के जीरो टॉलरेंस के दावे को खोखला साबित कर रहा है।